प्रिय विद्यार्थियों, इस समय आप देख रहे हैं YouTube channel Student Portal और आज हम पढ़ रहे हैं कक्षा 7 की गणित अध्याय 10 प्रायोगिक ज्यामिति और इसकी है प्रश्नावली 10.4। इसका ये पहला सवाल है, त्रिभुज एबीसी की रचना कीजिए जब एम कोण ए बराबर 60 अंश मतलब अंत कोण 60 अंश, एम कोण बी बराबर 30 अंश और ए बी बराबर 5.8 सेंटीमीटर दिया है। तो सबसे पहले हम बनाते हैं ए बी बराबर 5.8 सेंटीमीटर। ये हमने स्केल रखा, इसको 0 से 5.8 सेंटीमीटर तक बना लेते हैं। तो ये है 0 और 0 से हम बनाते हैं 5.8, ये हो गया 0 से 5.8 सेंटीमीटर। इनको हम मार्क कर लेते हैं। ये दिया है ए बी, तो इसको लिख रहा हूं मैं ए बी, ए और बी। अब यहां पर करना है हमको एम कोण ए बराबर 60 अंश, मतलब ए बराबर ए पे रख के 60 अंश का कोण बनाना है। तो ये हम रख रहे हैं इसको, ये रख लिया हमने इसको ए, ए 60 अंश के लिए। और ये बनाते हैं हम, इधर से गिनेंगे तो ये आ गया 60, 10 20 30 40 50 60। 60 पे यहाँ पे हम इसको मार्क कर देते हैं और इसको इस बिंदु से मिला देते हैं। इसको मिला देते हैं हम, ये आगे तक बना दिया। अब ये आ गया अपना एम कोण ए बराबर 60 अंश, इसको मैंने लिख दिया 60 अंश। अब बनाना है एम कोण बी बराबर 30 अंश, तो बी पर कोण बनाना है तो ये इस तरफ रखेंगे और 30 अंश ये हो गया। 30 अंश का मतलब इधर से गिनेंगे 10 20 और 30, तो 30 पे यहाँ पे आ रहा है, ये पॉइंट बना लेते हैं, ये बना लिया। अब हम इसको मिला देंगे, इस बिंदु को बी से मिला देंगे।
ये हो गया। तो ये अपना कटान बिंदु जो आया, ये एम कोण ए बराबर साठ अंश है, एम कोण बी बराबर तीस अंश है। ये है तीस अंश। दोनों कोणों का जो कटान बिंदु आया, ये ये अपना त्रिभुज एबीसी का बिंदु सी आएगा। ए और बी दिया है, A B A B A A B बराबर पांच दशमलव आठ सेंटीमीटर है। ये ए बी बराबर पांच दशमलव आठ सेंटीमीटर, एम कोण ए बराबर साठ अंश, एम कोण बी बराबर तीन अंश। तो ये कटान बिंदु, ये बिंदु सी आ गया, तो त्रिभुज एबीसी की रचना हो गई। अब हम करेंगे सवाल नंबर दो। ये है सवाल नंबर दो। त्रिभुज पी क्यू आर की रचना कीजिए। यदि पी क्यू बराबर पांच सेंटीमीटर, एम कोण पी क्यू आर मतलब कोण क्यू पर कोर, ये क्यू बिंदु पर कोण आएगा, जो बीच में रहता है बिंदु उसके ऊपर कोण रहेगा। तो कोण क्यू हो जाएगा 105 अंश, और यहाँ पर एम कोण क्यू आर पी लिखा है, मतलब आर पे कोण बनाना है 40 अंश का, और त्रिभुज एबीसी की रचना करना है। तो सबसे पहले हम पी क्यू बराबर पांच सेंटीमीटर लेते हैं। ये हम चार से ले रहा हूं मैं, तो चार से अपने को पांच लेना है, तो चार से कहां तक जाएंगे, नौ तक। ये नौ तक हो गया, तो ये पांच सेंटीमीटर हो गया। ये है पी क्यू, तो इसको लिखा मैंने पी और इसको लिखा मैंने क्यू, ये हो गया पी क्यू। अब एम कोण P Q R, P Q R इधर आएगा, तो क्यू पर कोण बनाना है, कितना बनाना है, 105 अंश का। तो ये बनाता हूं मैं 105 अंश का, इसको मैंने रखा, इधर से गिनेंगे 105, तो ये 90 हो गया, 100 हो गया, और ये 110 है, और यहाँ बीच में है 105, ये है। तो क्यू से इसको मिला दूंगा मैं। ये क्यू से इसको मिला दिया, तो ये एम कोण P Q R, P Q R इधर है, है ना, बराबर कितना है 105 अंश, तो इसको लिखा मैंने 105 अंश। अब बनाएंगे एम कोण क्यू आर पी, तो क्यू आर पी ये बनाएंगे, ये वाला कोण। तो ये वाला कोण कितना हो गया 40 अंश का। तो यहाँ अपने को ये कोण नहीं मिल रहा है, पर इधर अभी बिंदु भी नहीं है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, त्रिभुज के तीनों कोणों के योग का सूत्र लेंगे हम। ये लगभग ऐसा समझ लो कि ये अपना त्रिभुज बनने वाला है। तो ये है P, ये Q और ये R है। तो Q दिया है 105, आर दिया है चालीस और ये कौन सा आएगा देखना पड़ेगा। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है 180 अंश। 40 अंश ये और 105 अंश ये तो ये होगा 145 अंश, इन दोनों का जोड़। तो 140 में से 145 घटा देते हैं तो ये आएगा 35 अंश। तो इसका मतलब तीसरा कोण कितना आएगा? 35 अंश का। मतलब कोण कौन सा? कोण क्यू पी आर। तो ये लिखा मैंने एम कोण क्यू पी आर बराबर कितना आएगा ये, जो हमने ज्ञात करा पैंतीस अंश का। तो हम इसके ऊपर पैंतीस अंश का कोण बना देते हैं। तो इसमें हम कोण बनाते हैं पैंतीस अंश का। तो ये हो गया द, दस, बीस, तीस और ये पैंतीस, ये कोण बना है। अब इन दोनों को मिला देते हैं। तो ये कोण कितना बन गया? ये बन गया पैंतीस अंश। तो 105 और 35 कितने हो गए? 140। तो बचा वाला कितना आएगा? 40 अंश, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? 180 अंश होता है। तो ये अपने त्रिभुज की रचना हो गई पी क्यू और ये बिंदु आ गया, ये कटान बिंदु आ गया आर. पी क्यू बराबर पांच सेंटीमीटर है और एम कोण क्यू पी आर ये है पैंतीस अंश, एम कोण पी क्यू आर ये है एक सौ पांच अंश और एम कोण क्यू आर पी ये है चालीस अंश। तो ये था हमारा सवाल नंबर दो। अब हम करते हैं सवाल नंबर तीन। ये हमारा सवाल नंबर तीन। जांच कीजिए कि आप त्रिभुज डीईएफ की रचना कर सकते हैं या नहीं। यदि ई एफ बराबर सात सात दशमलव दो सेंटीमीटर, एम कोण ई बराबर एक सौ दस अंश, एम कोण एफ बराबर अस्सी अंश है, अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करें, ई एफ बराबर सात दशमलव दो सेंटीमीटर ले लेते हैं। तो ये सात दशमलव दो सेंटीमीटर हम लेते हैं। ये जीरो से ले रहा हूं, सात के बाद में दो पॉइंट और लेना है। तो ये आ गया सात दशमलव दो। इनको नाम दे देता हूं मैं, नाम है ई एफ। ये हो गया अपना ई और ये हो गया एफ, और इसकी माप कितनी दी है? सात दशमलव दो सेंटीमीटर। ये मैंने लिख दी यहाँ पे सात दशमलव दो सेंटीमीटर। एम कोण ई बराबर एक सौ दस अंश, मतलब कोण ई पे कोण बनाना है एक सौ दस अंश का। ये रखा मैंने चांदा।
इसको मैंने मिलाया। ई बिंदु को यहाँ पर मिलाएँगे जो बीच में क्रॉस आता है यहाँ पे, और इधर से चूँकि ये लाइन को इस, ये एक लाइन बनी है, इससे मिलाते हैं। अब कितना 110 इधर की तरफ़ से जाएगा 110 तो इधर से जाएगा तो 90 तो यही हो गया। फिर 90 के बाद में 100 और ये 110 तो 110 के यहाँ पर मैंने इसको पॉइंट बना लेता हूँ। ये पॉइंट बना लिया। अब ई को इस पॉइंट से बिंदु से मिला देता हूँ। तो ये आ गया अपना एम कोण ई बराबर 110 अंश। अब ये बोल रहा है एम कोण ए बराबर 80 अंश तो ए पे कितना बनाना है? 80 अंश बनाना है। तो ये मैंने रखा है इसको, ये अस्सी अंश। अब इधर से लेंगे तो ये नब्बे सबसे ऊपर आएगा, इधर आएगा अस्सी, दस अंश कम और अस्सी। इसको ई एफ़ को इससे मिला देता हूँ। तो ये जो त्रिभुज है, जाँच कीजिए आप त्रिभुज डी एफ़ की रचना कर सकते हैं या नहीं। तो आप देख लो यहाँ पे रचना नहीं हुई है। ये 110 अंश है, ये 80 अंश है, क्योंकि यहाँ पर तीसरा बिंदु जो है मिला ही नहीं है। ये अलग जा रहा है, ये अलग जा रहा है, ये आगे बढ़ेगा तो ये इस प्रकार से आगे चले जाएगा। तो अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। पुष्टि क्या है? देखो, एक कोण, ये अभी इसको इस प्रकार से मान लें कि ये त्रिभुज डी एफ़ ये ये बना है त्रिभुज डी एफ़। ये डी बिंदु है, ये ई है और ये एफ़ है। और यहाँ पर त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? 180 अंश। जबकि अपनों को जो कोण दिया है वो कितना दिया है? ई कोण दिया है 110 अंश और एफ़ कोण कितना दिया है? 80 अंश दिया है। इन दोनों को जोड़ो तो 110 और 80 कितने हो गए? 190 अंश हो गए। तो यहाँ दो कोणों का योग 190 अंश हो गया, जबकि त्रिभुज के तीनों कोणों का कितना होता है? 180 अंश। इसका मतलब ये कोण जो दिए हैं वो गलत दिए हैं, ये कोण नहीं होंगे, है ना। कोणों, तीनों कोणों का योग 180 अंश होगा। तो यहाँ ये दो कोणों का योग 180 अंश से कम होना चाहिए। तो यहाँ पर बराबर भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अभी तीसरा कोण तो अपनों को देखना है। तो यहाँ पर इन दोनों कोणों का योग 190 हो रहा है, जो 180 से ज्यादा है, जबकि होना क्या चाहिए? 180 से कम होना चाहिए, बराबर भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि बराबर हो जाएगा तो फिर तीसरा कोण कहाँ से आएगा। तो ये हो गया हमारा सवाल नंबर तीन, प्रश्नावली दस, दस दशमलव चार का अध्याय दस प्रायोगिक ज्यामिति। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।